भाई पास्ता खाऊं या चिली गार्लिक नूडल्स खाऊं, या फिर क्या लगता है मुझे इंस्टाग्राम पे स्टोरी लगा देना चाहिए? ओ क्या बोलते तुम लोग? अरे वेल वो क्या है ना कि मेरे कुछ फ्रेंड्स रहते हैं बाहर, जस्ट आउटसाइड इंडिया, सो हम लोग ट्राई कर रहे थे कि वर्चुअल पार्टी करने का, क्योंकि भाई ऐसा जाना तो मुश्किल है, लेकिन वर्चुअली हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं, कि नहीं? चले, ये खास बात पता है कैसे पॉसिबल है? बिकॉज हमारे पास टेक्नोलॉजी है। अरे आप लोग भी तो करते होगे वर्चुअली अपने फ्रेंड से कनेक्ट, है कि नहीं? कोई बच्चा एफबी पे करता होगा, कोई व्हाट्सएप यूज करता होगा, कोई इंस्टा यूज करता होगा, और आजकल देखो थोड़ा कम यूज करना चाहिए क्योंकि भैया एग्जाम आ रहे हैं कि नहीं? चलिए, तो इसके अलावा बच्चे बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हम घर बैठे कर सकते हैं, चाहे वो खाना ऑर्डर करना हो, चाहे वो किसी कंट्री की डिश खाना हो, या फिर कहीं से कुछ बाहर से ऑर्डर करना हो। अरे इनफैक्ट मैंने तो ये भी देखा है कि लोग बाहर से आईफोन भी ऑर्डर करते हैं कुछ पैसे बचाने के चक्कर में। अरे सर उधर सस्ता मिल रहा था। तो बच्चों कभी आपने सोचा है कि क्या ये सब इमेजिन करना भी पॉसिबल था आज से 100, 200, 300 साल पहले? शायद मैं कहूं तो शायद नहीं, उस टाइम पर लोगों ने कभी सोचा ही नहीं होगा कि ऐसा भी कुछ हो सकता है, है कि नहीं? तो ये सारी चीजें पॉसिबल कैसे हुई हैं? एक सिंपल छोटे से शब्द के द्वारा, दैट इज ग्लोबलाइजेशन और अ GLOBAL WORLD। यानी ये दुनिया एक बन चुका है छोटा सा गांव या छोटा सा विलेज, और ये बना कैसे, यही सारा तो आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। अरे कहां पे भैया? वहीं पे जहां पे मिलता है आपको नॉलेज का भंडार, आपका अपना प्लेटफॉर्म यानी आपका प्यारा पीडब्ल्यू, और मैं हूं आपका दोस्त, आपका मेंटर, आपका फ्रेंड कुणाल, जो कि करने वाला है आपके साथ बहुत सारे सवाल, और हम लोग मिलकर करते हैं कुछ धमाल, यानी कि इस चैप्टर की शुरुआत जो मेरे लिए बहुत ही फेवरेट है, यानी मेकिंग ऑफ GLOBAL WORLD। तो बच्चा पार्टी क्या बोलती है पब्लिक, चालू किया जाए कि नहीं किया जाए भाई? चलो आ जाओ फटाफट से स्टार्ट करते हैं हमारा आज का जबरदस्त टॉपिक एक जबरदस्त वाली बात के साथ। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की एक बड़ी खूबसूरत सी बात मुझे याद आती है कि भैया अगर आपको सूरज की तरह चमकना है तो पहले सूरज की तरह जलना तो सीखो। बाबू मोशाय, if you want to shine like a sun, first learn to burn like a sun, है कि नहीं? और आज यही करने वाले हैं हम लोग, जलने वाले हैं, तपने वाले हैं, ताकि लास्ट में जब इस टॉपिक को खत्म करें तो आप चमकने लगो सूरज की तरह और टॉपिक भी आपको चमक जाए। ठीक है, चलिए भैया तो बात करते हैं बच्चे इस पूरे टर्म यानी ग्लोबलाइजेशन की। ग्लोबलाइजेशन एक सिंपल शुद्ध भाषा में कहें तो it's a free flow of man, material, things and technology, और साथ ही साथ कैपिटल। इसको और आसान भाषा में समझें तो मतलब ऐसे समझिए, देखिए मेरा मन था कि मेरे को कहीं बाहर जाना पड़े, ठीक है, बाहर जाऊं मैं, यानी इंडिया के बाहर जाऊं काम करने के लिए, क्योंकि मुझे एक बेहतर अपॉर्चुनिटी मिल रही है, ठीक है। तो चलो मैंने इस ऑफर को डिसाइड कर लिया, मैंने इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया। अब मैं इंडिया के बाहर गया काम करने के लिए, तो पहला चीज, मैं इंडिया से बाहर जा रहा हूं, मैं कौन हूं भाई? मैं लेबर हूं। मैं लेबर इसलिए हूं क्योंकि मैं अपना काम करने जा रहा हूं, नंबर वन। किस लिए जा रहा हूं? क्योंकि मुझे एक बेटर अपॉर्चुनिटी चाहिए थी, मुझे बेटर काम की तलाश थी, इसलिए मैं शायद बाहर चला गया। लेकिन मैं अकेला नहीं जा रहा हूं, अपने साथ अपना कल्चर लेके जा रहा हूं, अपने खाने के तरीके लेके जा रहा हूं, अपने पहनने के तरीके लेके जा रहा हूं, अपने भाषा को लेके जा रहा हूं, अपनी लैंग्वेज को लेके जा रहा हूं और साथ ही साथ अपनी स्किल्स को भी लेके जा रहा हूं। तो इतनी सारी चीजें मेरे साथ जा रही हैं किसी और कंट्री के अंदर। ऐसे कोई इंसान होगा जिसको इंडिया बहुत पसंद है और वो भारत के अंदर ये सारी चीजें लेके आएगा। तो बच्चे ऐसी सारी की सारी चीजें आज से नहीं बल्कि बहुत सौ साल पहले से भी एक दूसरे के बीच में ट्रांसफर होती रही हैं, एक दूसरे कंट्रीज में ट्रांसफर होती रही हैं। और ग्लोबलाइजेशन इस प्रोसेस से पहले भी एक दुनिया एग्जिस्ट करती थी जिसको हम कहते हैं हमारा प्री मॉडर्न वर्ल्ड, जहां पे लोग काम की तलाश में, रिलीजन के ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने की तलाश में, ट्रेडिंग के तलाश में, व्यापार करने की तलाश में इधर से उधर अलग-अलग कंट्रीज में, अलग-अलग देशों में जाते रहे, ठीक है। एंड बच्चों कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे फ्रॉम एंशिएंट टाइम्स, चाहे वो ट्रैवलर्स हो, चाहे वो प्रीस्ट हो, ठीक है, या फिर आप कह सकते हो कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जो बुद्धिज्म का प्रचार करने के लिए भारत से अलग-अलग देशों में गए थे। बहुत सारे ऐसे फॉरेन ट्रैवलर्स थे जैसे यून सांग हो गए, फाहीन हो गए, जो अलग-अलग देशों से भारत के अंदर आए थे, इजंट it. तो उन सबने अपने बारे में कुछ हमें सिखाया और कुछ हमारी खूबसूरत संस्कृति से सीख के गए। और खासकर अगर बात करें इंडस वैली सिविलाइजेशन की, तो 3000 बीसी मतलब इतने हजार सालों पहले भी इंडस वैली सिविलाइजेशन जो कि एक बहुत डेवलप्ड सिविलाइजेशन थी बच्चे, उनका भी व्यापार हुआ करता था नियर बाई कंट्रीज से। कैसे? कोस्टल एरियाज के थ्रू, यानी समुद्र के थ्रू। तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स हमको मिलते हैं। अब इसी सिलसिले में सिल्क रूट एक बहुत ही खूबसूरत, एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। कैसे बच्चे? सिल्क रूट आपके दिमाग में यही चल रहा है कि सर इसका नाम सिल्क रूट क्यों है, इसका नाम कुछ और क्यों नहीं है, कॉटन रूट क्यों नहीं है, इसका नाम फाइबर रूट क्यों नहीं है, जूट रूट क्यों नहीं है। बच्चे इसका नाम जो है ना, इसकी स्पेशलिटी बताता है। क्या स्पेशलिटी? कि इन रूट्स के थ्रू, इन रस्तों के थ्रू जो सबसे मेजर कमोडिटी जिसका व्यापार किया जाता था, एक्सपोर्ट किया जाता था, वो सिल्क थी। तो एक टाइम बच्चे वहां से इसको नाम मिल गया इसका सिल्क रूट। ऐसे बहुत सारे सिल्क रूट्स आपको समुद्र के अंदर, साथ ही साथ अगर हम बात करें जमीन के ऊपर, यहां पे हमको डिस्कवर करने को मिले। हमारे जो हिस्टोरियंस हैं उन्होंने डिस्कवर किए हैं। और इन सिल्क रूट्स के थ्रू बच्चों बहुत सारे लोग आए, खासकर अगर हम ट्रेड की बात करें तो बहुत सारे ऐसे रीजन है बच्चे एशिया के जो कि लिंक हुए हैं यूरोप और नॉर्दर्न अफ्रीका से with the help of these आपके सिल्क रूट्स, राइट। और जैसे एक बहुत ही अच्छा एग्जांपल हमको यहां पे मिल जाता है कि जैसे भारत के जो फैब्रिक थे यानी टेक्सटाइल है वो बड़ा वर्ल्ड फेमस था। और इसी के साथ साथ भारत के जो मसाले हैं, खासकर गरम मसाले जो कि मस्त एकदम सब्जी में डालते हो तो सब्जी का स्वाद आहा बोले तो वाह वाह हो जाता है, है कि नहीं? तो बच्चे ऐसी चीजें भारत से एक्सपोर्ट की जाती थी बाहर अलग अलग कंट्रीज में, और बाहर से प्रेशियस मेटल्स जैसे गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, वो यूरोप से बहुत सारे एशियन कंट्रीज में इंपोर्ट भी किए जाते थे। तो ऐसी सारी की सारी बच्चे ट्रेड के एग्जाम्पल्स हमको पुराने जमाने में देखने को मिलते हैं, राइट। इसके अलावा अगर हम बात करें जो आपका खाना है, जो आपका टेस्टी टेस्टी खाना है, आज जो आप pasta Italiano, chilli garlic noodles, ये सारा जो खाते हो बेटा कहां से आया है? ये हमारे देश में स्टार्टिंग से तो एग्जिस्ट कर नहीं रहा था। देखो अपन ठहरे पूरी सब्जी वाले लोग, इडली वड़ा डोसा मसाला डोसा ये वाले लोग, है कि नहीं? तो भैया स्पेगेटी कहां से आया, ये पिज्जा कहां से आया, ये पास्ता कहां से आया? ये तब आया है जब बाहर के लोग अपने साथ इन चीजों को लेकर के आए, इंडिया में इंट्रोड्यूस किया, तब हमको पता चला कि अच्छा भैया खाने की ये चीजें भी होती हैं। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें चाइना के जो नूडल्स हैं भैया वही स्पेगेटी है वेस्टर्न पार्ट में।
इटली में जाओगे तो उसको स्पेगेटी बोलेंगे, यानी कुल मिला के गंगाधरी शक्तिमान है। कहने का मतलब बहुत सिंपल है कि चाइना में जिसको नूडल्स कहा जाता है वही इटली वगैरह के अंदर स्पेगेटी कहा जाता है। अब अगर आज एक इटालियन कैफे में आप जाओ, एक रेस्टोरेंट में जाओ, वहां पे आप बोलो give me a spaghetti pasta, तो भैया वो नूडल्स को एकदम चीज वीज के अंदर लपेट करके व्हाइट सॉस में बना के, रेड सॉस में बना के आपको दे देंगे। और वही अगर आप किसी चाइनीज रेस्टोरेंट में जाओ, बोलो I want chilli garlic noodles, तो आपको नूडल्स में चिली मस्त गार्लिक डाल के दे देंगे, है कि नहीं? मतलब भाई बेस सेम है, बस बनाने का तरीका बदल गया, ठीक है। अब इनफैक्ट हमारे पूर्वजों की अगर हम बात करें, हमारे एंसेस्टर्स की बात करें, तो इनको भी बहुत सारे खानों के बारे में पता ही नहीं था। इनको पता ही नहीं था आलू क्या चीज है, भालू क्या चीज है, ग्राउंडनट्स यानी मूंगफली किसे कहते हैं जो आजकल आप चटनी के साथ खाते हो, मेज किसे कहते हैं, टमाटर टमाटर किसे कहते हैं, हरी हरी मिर्चा किसे कहते हैं भाई, ठीक है। तो ये सारी चीजें कई बार हमको नहीं पता थी। तो हमारे बहुत सारे ऐसे कॉमन फूड्स हैं जो हमको ओरिजिनली जो अमेरिका के इनहेबिटेंट्स, ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स थे, जिनको आप अमेरिकन इंडियंस भी कहते हैं, उनके थ्रू हमें पता चले, राइट। तो ऐसी बहुत सारी चीजें पूरे वर्ल्ड में कई सौ सालों से बच्चे एक्सप्लोर होती आई हैं। अब जैसे इंडियन ओशन की अगर आप बात करते हैं तो इंडियन ओशन को हमेशा जाना जाता है अपने एक जबरदस्त वाली ट्रेडिंग के लिए। तो ये एक ऐसा जंक्शन था जहां से व्यापार भी हुआ है, साथ ही साथ व्यापार के साथ साथ बहुत सारे ऐसे लोग भी आए हैं जिन्होंने आगे जाकर के हमारे देश पे कब्जा भी किया, यानी कॉलोनाइजर्स, चाहे वो पुर्तगाली हो, पोर्तुगीज हो, स्पेनिश हो, डच हो, फ्रेंच हो, या फिर हमारे सबसे चालाक और सबसे नालायक ब्रिटिशर्स हो, है कि नहीं। इसके अलावा अगर हम बात करें बच्चों की, जब यूरोपियंस आए तो यूरोपियंस ने क्या किया, बहुत सारी यहां की चीजों को ट्रांसफर आउट कर दिया कहां पे, यूरोपियन कॉन्टिनेंट्स के अंदर, राइट। अब जैसे अमेरिका एक बहुत अच्छा एग्जांपल प्रेजेंट करता है, जब तक अमेरिका का डिस्कवरी नहीं हुआ था अमेरिका एकदम सुंदर खुशहाल मस्त वाला कॉन्टिनेंट था। लेकिन भैया जब कोलंबस भैया ने अपनी नाव लगाई अमेरिका के द्वारे, है ना, तो बेचारे अमेरिका वाले यही पुकारे, अरे क्यों आए हमारे घर भाई। सिंपल सी बात है, जब कोलंबस भैया ने देखा कि अच्छा मस्त कॉन्टिनेंट है यार, इधर मस्त प्लान है यार, पैसा ही पैसा होगा इधर, ठीक है। अब कोलंबस भैया ने जब रूट डिस्कवर कर दिया, उसके बाद क्या हुआ, जो बाकी यूरोपियंस थे उनको लगा कि अमेरिका में तो बहुत सारी बड़ी बड़ी जमीनें हैं, अमेरिका की इन जमीनों पे हम खेती बाड़ी कर सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, यहाँ के मिनरल्स को हम एक्सप्लोर कर सकते हैं, चलो भैया अमेरिका को कॉलोनाइज करते हैं, ठीक है। अब क्या हुआ कि स्पेनिश और पोर्तुगीज जो थे इन्होंने कहा कि चलो let's colonize America, yo America हम आ रहे हैं bro, we are coming to colonize you, हम आ रहे हैं आपको कैप्चर करने, आपके सारे रिसोर्सेज पे कब्जा जमाने। And that is what is happened. Now अगर हम बात करें बच्चे कि ये जो हमारे कॉलोनाइजर्स थे इनका सबसे स्ट्रांग वेपन क्या था, क्या ये AK-47 से आप पे वार करते थे या फिर ये टैंक से आप पे हमला करते थे? नहीं भाई, ऐसा कुछ भी नहीं था। ये लोग यूज करते थे बायोलॉजिकल वेपन, ये यूज करते थे स्मॉल पॉक्स का वायरस। जैसे कि हमारे कुछ खास बैड सूप पीने वाले लोगों ने एक खतरनाक वायरस फैला रखा था, है कि नहीं, कई बार मतलब फैला ही दिया था, पूरी इंडिया पूरे वर्ल्ड ने इसको झेला है।
है ना, तो वी ऑल नो कौन सा वायरस। तो इसी तरीके से बच्चे इनके पास एक स्मॉल पॉक्स वायरस है। अच्छा, स्मॉल पॉक्स उस टाइम पे बड़ा डेडली हुआ करता था, यानी इसकी दवाइयां मिलती ही नहीं थी। अब ये जो कॉलोनाइजर्स थे इनके पास तो इसका इलाज अवेलेबल था, तो ये तो इससे बचे हुए थे। लेकिन ऐसे एरियाज में जहां पे कब्जा करने जा रहे हैं, लड़ाई करने जा रहे हैं, कंट्रोल करने जा रहे हैं, वहां के लोगों को ऐसी बीमारी के बारे में पता नहीं था। क्यों नहीं पता था? क्योंकि इतने टाइम से पूरे वर्ल्ड से आइसोलेटेड है, ठीक है, तो वो तो प्रिपेयर ही नहीं है ऐसी किसी बीमारी के लिए। तो ये क्या करते थे कि इन्फेक्टेड आदमी ले जाके छोड़ देते, जा मुन्ना जा, फैला दे वायरस, ठीक है, मुन्ना जा रहा है बेटा, वायरस फैला रहा है, सिंपल सी बात है। तो भैया ये आदमी जाके मस्त उन एरियाज में वायरस फैलाता है, जितने ज्यादा लोगों को वायरस लगेगा लोग मरना स्टार्ट होंगे और इनका काम आसान हो जाएगा। तो आप कह सकते हैं बिना गोली चलाए इन्होंने वॉर जीत लिया। नाइनटीन सेंचुरी तक अगर आप देखें तो गरीबी है, हंगर है, वो बहुत सारे यूरोपियन पार्ट्स में काफी कॉमन हो गई थी, राइट। इसके अलावा अगर हम बात करें भाई एटीन्थ सेंचुरी तक चाइना और इंडिया दुनिया के सबसे अमीर देशों में काउंट होते थे, लेकिन पंद्रहवीं शताब्दी से अगर आप देखेंगे तो भैया क्या है कि चाइना जो है वो अपने को रेस्ट्रिक्ट कर लेता है, वो कहता है कि हमको बाहर की दुनिया से कोई मतलब नहीं रखना, we are going into isolation. और ऐसे समय पे मौका मिल जाता है यूरोप को सेंटर ऑफ वर्ल्ड ट्रेड के रूप में इमर्ज करने का, ठीक है, क्योंकि सारा का सारा व्यापार जो है अभी धीरे धीरे यूरोपियन साइड पे शिफ्ट हो रहा है। अच्छा, एक और चीज बड़ी मजेदार सुनने को मिलती है, जब हम कॉन्क्वेस्ट की बात करते हैं बच्चे, तो कभी कभी आप ये भी देखते हैं जब किसी नई चीज की डिस्कवरी होती है तो लोगों को बड़ा इंपैक्ट करती है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे जो हमारे आयरलैंड में लोग थे, आयरलैंड वाले लोगों को जब आलू के बारे में पता चला, उनको लगा आलू बहुत बढ़िया चीज है, ठीक है, तो उन्होंने इतना ज्यादा आलू खाना स्टार्ट कर दिया, इतना ज्यादा आलू खाना स्टार्ट कर दिया कि एक समय ऐसा भी आया कि जब आलू का फसल जो था, आलू का जो क्रॉप है जब खराब होना स्टार्ट हुआ बिकॉज ऑफ अ डिसीज, तो इनके पास आलू की शॉर्टेज पड़ गई और बेचारे लोग यहां पे भुखमरी से मरने लगे। बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने क्या किया भाई, माइग्रेट कर गए, लेकिन कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि भाई आ, बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनको अपनी जान भी गंवानी पड़ी। इसका एक और बहुत अच्छा एग्जाम्पल मिलता है कि आप कहते हैं ना प्री मॉडर्न वर्ल्ड, कहते हैं ना ये मॉडर्न वर्ल्ड जो था वो श्रैंक करने लगा, छोटा होने लगा। अब इसमें एक और किस्सा बड़ा बढ़िया है एल्डोराडो का। एल्डोराडो क्या है, माना जाता है कहानियों के अंदर एक ऐसा शहर है जहां पे बहुत सारा गोल्ड मिलता है, बहुत सारा सोना मिलता है, यानी बोले तो अपना एक केजीएफ, ठीक है, अपने रॉकी भैया का केजीएफ है ना, ऐसे रॉकी भाई तो अपना उनका केजीएफ है ना, तो वैसे ही अपना एक एल्डोराडो था, फेबल्ड सिटी ऑफ गोल्ड। तो इसके पीछे लोग पागल हो गए भाई, इसको ढूंढने के लिए कितने सारे एक्सपेडिशंस लॉन्च कर दिए गए। हालांकि वो बात अलग है कि एल्डोराडो मिला नहीं है, ठीक है। सो बच्चे ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमको कहीं ना कहीं देखने को मिलते हैं। एंड ग्रेजुअली आप ये देखोगे कि जब चाइना आइसोलेशन में गया उसके बाद से यूरोप ने पकड़ बना ली इंटरनेशनल मार्केट पे और यूरोप बन के उभरा आपका as a new centre of world trade, ठीक है। अब 19वीं शताब्दी की ऐसी शताब्दी, एक ऐसा सेंचुरी है जहां पे बहुत सारे आप कह सकते हो कि भाई ट्रांसफॉर्मेशंस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब इकोनॉमिस्ट ने तीन तरीके के ऐसे फ्लोज को आइडेंटिफाई किया है इस नाइनटीन सेंचुरी ट्रांसफॉर्मेशन में। तीन नंबर में क्वेश्चन आता है तो बच्चे जहां जहां पे मैंने मार्क्स लिखे हैं वो वेरी इंपॉर्टेंट वन है, पीवाईक्यू में पूछा गया है, पीवाईक्यू में आया भी है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस चीज को। तो जहां जहां पे मैंने लिखा हुआ है कि भैया वन मार्क्स थ्री मार्क्स, इस चीज को याद रखना सर कि यहां पे क्वेश्चन पूछा गया है, पीवाईक्यू है, पुराने बोर्ड एग्जाम्स में भी आया है। तीन तरीके के इंपॉर्टेंट फ्लोज हमको देखने को मिलते हैं। कौन कौन सा है? पहला है आपका फ्लो ऑफ ट्रेड, कहने का मतलब है कि नाइनटीन सेंचुरी में आप देखोगे तो वर्ल्ड के अंदर जो ग्लोबल ट्रेड है वो बहुत ज्यादा एक्सपैंड हो चुकी है, यानी मल्टीपल जो देश हैं एक दूसरे के साथ बहुत चीजों का इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर रहे हैं, यानी कि सामान एक कंट्री से दूसरे के भेजा जा रहा है और दूसरी कंट्री से खरीदा भी जा रहा है। ये काफी ज्यादा बढ़ गया था आपके एटीन नाइनटीन सेंचुरी में। दूसरा है फ्लो ऑफ लेबर। अब देखिए फॉर एग्जांपल जब ब्रिटेन में फूड का डिमांड बढ़ा, ठीक है, एक बहुत अच्छा एग्जांपल है इसका, जब ब्रिटेन में फूड का डिमांड बढ़ा तो उस फूड डिमांड को पूरा करने के लिए जो खेती बाड़ी की जा रही थी वो अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स में की जा रही थी। लाइक फॉर एग्जांपल ऑस्ट्रेलिया में की गई, रशिया में की गई, कुछ पार्ट्स ऑफ अफ्रीका में की गई। तो वहां पे अनाज उगा करके ब्रिटेन की मार्केट को सप्लाई किया गया, ठीक है। और इस अनाज को उगाने के लिए क्या चाहिए आपको? इस अनाज को उगाने चाहिए लेबर, यानी कि काम करने वाले लोग। तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जो ब्रिटेन से, यूरोप से इन अलग-अलग कंट्रीज में जाके माइग्रेट करने लगे ताकि वहां पे लेबर डिमांड को फुलफिल किया जाए। तो एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है यहाँ पे लेबर फ्लो का कि जब लोगों ने काम की तलाश में, बेटर अपॉर्चुनिटीज की तलाश में माइग्रेट करना स्टार्ट किया अपने होमलैंड से। तीसरा है मूवमेंट ऑफ कैपिटल। तो बच्चे इन सारी चीजों को लिए इन्वेस्टमेंट चाहिए, पैसा चाहिए। पैसा कहां से आएगा? ये पैसा जनरली आता था आपके बड़े-बड़े यूरोपियन फर्म से, फॉर एग्जांपल लंदन से। लंदन क्या करता था, अपने नीड्स को पूरा करने के लिए जहां जहां पे भी खेती बाड़ी हो रही है उसके लिए पैसे वगैरह सप्लाई करता था। तो एक अच्छा एग्जाम्पल है कैपिटल फ्लो का, यानी इन्वेस्टमेंट जो कि एक देश से दूसरी जगह जा रहा है, फ्लो कर रहा है, पैसा जो एक इकोनॉमी से दूसरी इकोनॉमी फ्लो कर रहा है, राइट। तो तीन तरीके के फ्लोज हमारे इकोनॉमिस्ट ने आइडेंटिफाई किए हैं, राइट। चलो बच्चों इसके आगे अगर हम बात करें, लेट्स मूव फॉरवर्ड, तो नाइनटीन सेंचुरी में एक बड़ा बड़ा प्रॉब्लम आया भाई। पहली चीज तो ये कि जब ब्रिटेन की पॉपुलेशन है वो यहां पे बढ़ रही है, तो बढ़ती जनसंख्या का खाने का डिमांड बढ़ेगा, नॉर्मल सी बात है। अच्छा अभी क्या है कि ब्रिटिश सरकार क्या कर रही थी, यहां पे कॉर्न, कॉर्न समझते हो भुट्टा, इसका इंपोर्ट करती थी। अब इसका इंपोर्ट करने से क्या होता था कि कंपैरेटिवली सस्ता पड़ता था। जो लोकल प्रोड्यूसर, जो लोकल किसान उगा रहे हैं उनके दामों के कंपैरिजन में जो इंपोर्टेड सामान है वो सस्ता पड़ रहा है। आप बल्क में सामान इंपोर्ट कर रहे हो तो यहां की जनता आराम से खा पी सकती है, ठीक है। लेकिन हुआ क्या, इससे नुकसान किसका हो रहा है? लोकल फार्मर्स का, लोकल प्रोड्यूसर्स का। तो उन्होंने सरकार पे प्रेशर बनाया कि आप इस इंपोर्ट को रोकिए, और जिन कानूनों को लागू किया गया, जिन लॉज को लागू किया गया बच्चे to restrict the import of cotton, उसको हम कहते हैं कॉर्न लॉस। क्या कहते हैं बच्चे इसको हम? कॉर्न लॉस। क्या बोलते हैं बेटा? Corn laws. ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, एक नंबर में पूछा जाता है कि व्हाट वर कॉर्न लॉस। तो कॉर्न लॉस कौन से लॉस थे, कौन से कानून थे? ये वो लॉस थे जिनको इंपोज किया गया था जिससे कॉटन के इंपोर्ट को रेस्ट्रिक्ट किया जा सके, रोका जा सके, ठीक है। नाउ अभी क्या होता है कि भैया जनसंख्या जो पॉपुलेशन है उसकी डिमांड पूरी नहीं हो पाएगी, तो कॉटन के इंपोर्ट को जब रेस्ट्रिक्ट किया गया तो उससे एक बेनिफिट ये हुआ कि जो लोकल प्रोड्यूसर्स है उनको तो फायदा हो गया, क्योंकि अभी उनके पास कंपटीशन नहीं बचा, वो अपने दाम को, अपने सामान को मार्केट में बेच सकते हैं। लेकिन ऐसा सामान कंपैरेटिवली महंगा है जो कि हमारी पॉपुलेशन के फेवर में बिल्कुल भी नहीं है। तो लोगों ने फिर से सरकार पे प्रेशर बनाया कि आप एक काम करिए, इस रेस्ट्रिक्शन को हटाइए। तो फाइनली कॉर्न लॉस को क्या किया गया, जब हटाया गया लोगों के लिए सामान कंपैरेटिवली फिर से चीप हो गया, लेकिन किसका नुकसान हुआ? हमारे ब्रिटिश एग्रीकल्चर का। और ऐसे केस में हमारा ब्रिटिश एग्रीकल्चर इन इंपोर्टेड सामान से बिल्कुल भी कॉम्पीट नहीं कर पा रहा था और कोई भी किसान ऐसे नुकसान की खेती करना नहीं चाहेगा।
लोगों ने क्या किया, अपनी जो जमीनें थी वो छोड़ छाड़ के कहीं तो शहरों की तरफ चले गए और कई ऐसे लोग थे जो देश छोड़ के किसी और एरिया में चले गए ताकि उनको बेटर अपॉर्चुनिटी मिल पाए, राइट। चलिए अब ब्रिटेन अगर हम देखें तो मिड नाइनटीन सेंचुरी यानी 1850 के आसपास जब खाने के दाम कम हुए, इंडस्ट्रियल ग्रोथ बेटर हुआ, साथ ही साथ इससे क्या हुआ बच्चे, लोगों की इनकम बढ़ी। जब लोगों की इनकम बढ़ी, लोगों ने कहा हमें ज्यादा खाने का सामान चाहिए, ज्यादा वैरायटी चाहिए, तो मार्केट में डिमांड क्रिएट हो चुका है, लेकिन इस डिमांड को सप्लाई करने वाला भी होना चाहिए। ये डिमांड सप्लाई कहां पे करेगा, कौन करेगा? आपके ईस्टर्न यूरोप, रशिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया। तो ये वो एरियाज थे जहां पे जमीनों को क्लियर किया गया ताकि यहां पे अनाज उगाया जा सके और इस अनाज को ब्रिटेन की मार्केट में जाके बेचा जा सके, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट ये भी है बच्चे कि खेत से खेतों में जो अनाज उगाया गया है, जो क्रॉप्स उगाए गए हैं, उसको मार्केट तक पहुंचाने के लिए एक अच्छा ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम होना, एक बेटर रेलवेज होना। तो इन सारी चीजों को बिल्ड करने के लिए लगेगा पैसा, लेबर को पैसे पे करने हैं, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव करना है, तो इन सबके लिए जो कैपिटल है, जो इन्वेस्टमेंट है, वो कहां से आएगी बच्चे? वो आ रही थी लंदन से। तो लंदन ने फाइनेंस के टर्म्स में, लेबर के टर्म्स में काफी हेल्प आउट किया। बहुत सारे ऐसे लोग थे जो बच्चे ब्रिटेन के अंदर से, लंदन के अंदर से माइग्रेट करके यूरोप से कहां चले गए, अमेरिका चले गए, ऑस्ट्रेलिया चले गए। क्यों? क्योंकि वहां पे ज्यादा डिमांड है, एग्रीकल्चर करने के लिए लेबर चाहिए और लोगों को भी चाहिए था कि भाई उनको बेटर वेजेस चाहिए, क्योंकि यहां पे ब्रिटेन के अंदर और भी यूरोपियन कंट्रीज के अंदर उनको ये चीज नहीं मिल पा रही थी। तो एज अ रिजल्ट जहां पे डिमांड थी, जहां पे रिक्वायरमेंट थी, ये लोग वहां पे माइग्रेट करके, तो आप देख सकते हो यहां पे फ्लो ऑफ लेबर भी हुआ है, फ्लो ऑफ कैपिटल भी हुआ है एंड फ्लो ऑफ ट्रेड भी हुआ। ट्रेड कैसे हुआ कि भैया डिमांड कहां जनरेट हुई है, आपके ब्रिटिश मार्केट्स के अंदर, उसको पूरा कौन कर रहा है, आपके रशिया, अमेरिका और आपके ये जितने भी पार्ट्स हैं, ठीक है। चलिए रशिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ये वाले पार्ट्स, ये आप उस डिमांड को पूरा करें। तो एक तरीके से ट्रेड फ्लो हो रहा है। लेबर चाहिए, लेबर कहां से जा रही है, यूरोप के अंदर से इन एरियाज में जा रही है इस डिमांड को फुलफिल करने के लिए, ठीक है। उसके बाद इन्वेस्टमेंट चाहिए, तो इन्वेस्टमेंट कहां से फ्लो हो रहा है, लंदन से फ्लो करके फाइनेंस जा रहा है कहां पे बच्चों, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जितनी भी जगह जहां पे प्रोडक्शन चल रहा है। तो तीनों फ्लोज यहां पे हम देख सकते हैं, फ्लो ऑफ लेबर भी है, फ्लो ऑफ ट्रेड भी है और फ्लो ऑफ कैपिटल भी है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा बच्चों। चलिए तो बच्चे अगर हम बात करें 1890 तक एक ग्लोबल एग्रीकल्चरल इकोनॉमी जो था वो शेप ले रहा था। साथ कर फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें वेस्टर्न पंजाब में, वेस्टर्न पंजाब में जो एरियाज थे वो काफी ज्यादा ड्राई थे। तो ऐसे ड्राई एरियाज किसी काम के नहीं है, इनको एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्ट करने के लिए अच्छा इरिगेशन चाहिए। तो इस इरिगेशन को बनाने के लिए, इस अच्छे पानी को अवेलेबल कराने के लिए जो हमारी ब्रिटिश सरकार थी, भारतीय ब्रिटिश सरकार, उसने क्या किया, बहुत सारी नहरें खोदना स्टार्ट कर दी, जिसको आप English में कनाल्स कहते हैं, राइट। तो ऐसा एक नेटवर्क क्रिएट किया बच्चों उन्होंने इन कनाल सिस्टम का, जिससे इस बंजर जमीन को एग्रीकल्चर जमीन में कन्वर्ट किया जा सके। और ऐसे एरियाज को हम कहते हैं कनाल कॉलोनीज। क्या कहते हैं बच्चों, कनाल कॉलोनीज, ठीक है।
बहुत सिंपल सी बात है, इनफैक्ट आप कह सकते हो जो कॉटन का कल्टीवेशन है वो भी एक्सपांड होना स्टार्ट हो गया पूरा वर्ल्ड वाइड। क्यों? क्योंकि डिमांड कहां थी? ब्रिटिश टेक्सटाइल मिल्स में। ब्रिटिश टेक्सटाइल मिल्स को रॉ कॉटन चाहिए था, कच्चा कॉटन चाहिए था, जिसको वो फैब्रिक में कन्वर्ट कर सके, राइट। कुछ इंपॉर्टेंट इन्वेंशंस देखने को मिलते हैं हमको बच्चे टेक्नोलॉजी के फील्ड में, जैसे रेलवेज हो गया, स्टीम शिप्स हो गया, रेफ्रिजरेटेड शिप्स हो गया, राइट, जिन्होंने काफी हद तक आप कह सकते हैं काफी इंपॉर्टेंट वे में कंट्रीब्यूट किया है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें कॉलोनाइजेशन के चलते चीजों को जल्दी ट्रांसपोर्ट करना है, ज्यादा ट्रेड करने के लिए बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, ठीक है, लाइटर व्हीकल्स चाहिए जो हल्के हों, ज्यादा स्पीड पकड़ सके, ऐसे रेलवेज चाहिए। तो इन सारे को बूस्टअप करने का काम किया हमारे कॉलोनाइजर्स ने, ठीक है, क्योंकि उनका बेनिफिट था। अब इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल मिलता है यहाँ पे meat. Meat offers a good example of this particular technology, right. पहले क्या था कि मीट बहुत एक्सपेंसिव था, उसका रीजन था कि भैया मीट क्या होता था, कैसे मिलता था कि सपोज करिए कि जो आपका अ, अमेरिका है, ठीक है, अमेरिका से हमने कैटल यानी मान के चलिए सौ दो सौ जो थी कैटल यानी गाय भैंसे वगैरह को शिप्स पे लीड लोड किया। शिप्स पे लोड करने के बाद अब वो दो तीन महीने की जर्नी कवर करके यूरोप पहुंच रही हैं। अब इस दो तीन महीने की जर्नी जो कि बाय सीवेज होती थी, समुद्र के ऊपर शिप में ले जाया जाता था, इसमें होता क्या था कि बहुत सारी कैटल तो बीमार पड़ जाती थी, कुछ कैटल मर जाती थी। तो मान लीजिए अगर दो सौ कैटल को लोड किया गया है तो बाय the time वो यूरोप पहुंच रहे हैं बचे सिर्फ पचास या साठ। तो ऐसे केसेस में क्या हो रहा है बच्चे, मीट काफी एक्सपेंसिव है क्योंकि भाई जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो ही बहुत हाई है। लेकिन जब रेफ्रिजरेटेड शिप्स का इन्वेंशन हुआ तो उसमें क्या हुआ, मीट को वहीं कट कर लिया जाता था अपने सोर्स पे, उसके बाद उसको फ्रीज कर दिया जाता था, रेफ्रिजरेट कर दिया जाता था। इससे ज्यादा क्वांटिटी में आराम से जो है मीट को एक्सपोर्ट किया जा सकता है यूरोप में, ठीक है। अभी मीट जो था वो सस्ता हो गया और आराम से जो यूरोप के गरीब लोग हैं, पुअर लोग हैं, वो भी मीट खा सकते थे। तो मीट अभी लग्जरी नहीं रहा, बट मीट सबको ही अफोर्ड कर सकता है, राइट। चलिए आगे बात करते हैं बच्चे इसके अलावा। तो बच्चे आप देखोगे लेट नाइनटीन सेंचुरी में जितना ही ट्रेड फ्लरिश हुआ है उसका एक नेगेटिव एग्जांपल भी। फॉर एग्जांपल 1885 में जो बड़े-बड़े यूरोपियन पावर्स थे उन्होंने अफ्रीका में मिलके पूरे अफ्रीका को अपने बीच में डिवाइड कर लिया। इसमें सिलसिले में अगर ब्रिटेन और फ्रांस को देखें तो इनके पास काफी सारी टेरिटरी आ गई। इसके अलावा बेल्जियम और जर्मनी जो थे ये नए-नए कॉलोनियल पावर्स बने थे। ये वन मार्क क्वेश्चन है, अच्छा आ सकता है बच्चा। यूएस भी जो था एक कॉलोनियल पावर बन गया। इसने क्या किया कि जो स्पेन के पास पहले एरियाज थे वो अभी यूएस के कब्जे में आ गए, राइट। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि पूरे अफ्रीका को डिवाइड कर दिया। अब इस पूरे सिलसिले में एक और दिक्कत है। अब अफ्रीका के अंदर क्या है कि अफ्रीका जो था बहुत रिच था, यानी यहाँ पे जमीनें बहुत बड़ी थी, बस रहने वाले लोग बहुत कम थे, और खासकर बच्चे यहाँ जो मिनरल रिसोर्सेज हैं वो भी बहुत ज्यादा हैं। तो ऐसी चीजों को एक्सप्लोर करने में हमारे यूरोपियंस का बहुत फायदा था, ठीक है। तो इन्होंने सोचा कि क्यों ना अफ्रीका में जाकर के ये काम किया जाए। अब होता क्या है कि 1890 में अफ्रीका के अंदर एक खतरनाक डिसीज फैलती है, इसको हम कहते हैं रेंडरपेस्ट। रेंडरपेस्ट क्या है, एक तरीके की बीमारी है जो वहां के कैटल को लगती है, यानी गाय भैंसों को लगती है, जिसके चलते वो मर जाते हैं, राइट। अब यहां पे अफ्रीका के अंदर अगर आप देखेंगे तो मेजर जो सोर्स ऑफ वेल्थ है यहाँ अफ्रीकन लोगों का वो इनका कैटल है। इनको पैसों के लिए कोई काम नहीं करना, ठीक है, पैसों के लिए काम करना इनका ऑब्जेक्टिव कभी था ही नहीं, लेकिन इसने एक प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया ब्रिटिशर्स के लिए या जो भी हमारे कॉलोनाइजर्स थे उनके लिए कि भैया लेबर शॉर्टेज हो गया, क्योंकि अगर प्लांटेशन आपको चलाने हैं तो प्लांटेशन में आपको चाहिए बहुत सारा लेबर, ठीक है। प्लांटेशन मतलब एक ऐसा एरिया जहां पे आप सिंगल क्रॉप को बहुत बड़े एरिया में ग्रो कर रहे हो, राइट, मार्केट में बेचने के लिए। तो प्लांटेशन में आपको चाहिए लेबर, माइनिंग करने के लिए आपको चाहिए लेबर, लेकिन लेबर की तो यहां शॉर्टेज है। तो यहां पे इन्होंने क्या किया, इनहेरिटेंस लॉज को चेंज कर दिया। खासकर ब्रिटिशर्स बहुत नालायक थे। इन्होंने क्या किया कि पहले अगर फैमिली में छह मेंबर्स रहते हैं तो हर छह मेंबर के पास अपनी जमीन थी, लेकिन अभी इन्होंने क्या किया, ऐसा नहीं होगा, अगर फैमिली में छह मेंबर्स हैं तो सिर्फ एक ही मेंबर के पास अधिकार होगा जमीन रखने का, बाकी पांच लोगों को काम करना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली जो हमारे अफ्रीकन लोग थे इनको फोर्स होना पड़ा लेबर परफॉर्म करने के लिए। फिर आता है आपका बच्चे रेंडरपेस्ट। रेंडरपेस्ट फैला कैसे था, एक अच्छा सवाल है। रेंडरपेस्ट बच्चे हुआ क्या कि जो इटालियन सोल्जर्स थे ईस्ट अफ्रीका के अंदर एंट्रिया करके जगह पड़ती है, ठीक है, वहां पे ये लोग इन्वेड कर रहे थे, वहां पे अटैक कर रहे थे। अब अटैक करने के बाद भाई सिंपल सी बात है, लड़ाई लड़ने के लिए खाना चाहिए, है ना, खाली पेट लड़ाई नहीं लड़ी जाती, सिंपल सी बात है, है कि नहीं। तो भैया इनको फीड कराने के लिए ब्रिटिश एशिया से कैटल मंगाई गई, यानी गाय भैंसे मंगाई गई। अब ये कैटल पहले से ही इन्फेक्टेड थी। अब ये जो इन्फेक्टेड कैटल थी जिसमें ये प्रॉब्लम थी रेंडरपेस्ट की, कैटल प्लेग वाली जो वायरस था या जो भी पैथोजन था इसमें, बच्चे इसने क्या किया, आसपास की जितनी भी गाय भैंसे थी उनको भी इन्फेक्ट कर दिया। तो धीरे धीरे करके आप देखोगे कि पूरे अफ्रीका के अंदर ये डिसीज फैलने लगी, बहुत बड़े तादाद में, बहुत बड़े नंबर्स में कैटल पॉपुलेशन मर गई। एज ए रिजल्ट जो हमारे बेचारे अफ्रीकन थे उनको फोर्स होना पड़ा यहाँ पे कॉलोनाइजर्स के लिए काम करने के लिए, ठीक है। इसी के सिलसिले में एक और, एक और नया सिस्टम आता है जिसको हम कहते हैं इंडेंचर्ड लेबर। इंडेंचर्ड लेबर बच्चे एक तरीके का लेबर है जहां पे आप कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हो और उस कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे आप किसी और देश में जाके काम करते हो या किसी और एरिया में जाके आप काम करते हो, ठीक है। तो जब तक आपका कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं हो जाता तब तक आप वहां से वापस नहीं आ सकते, या फिर हो सकता है नया कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए तो आपको कहीं और जाना पड़े, राइट। भारत से ऐसे बहुत सारे इंडेंचर्ड लेबर्स हैं जो कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे गए थे। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें eastern UP, Bihar, central India या फिर ड्राई एरियाज और तमिलनाडु, ये वो मेजर एरियाज हैं जहां से आपको लोग देखेंगे कि लोग माइग्रेट करके क्या गए थे भाई, अलग-अलग देशों में गए थे काम करने के लिए। अब देखिए अगर मेजर मेजर एरियाज जहां पे भारतीय गए, कौन कौन से एरियाज हैं वो आपके कैरिबियन आइलैंड्स। कैरिबियन में यहां पे जनरली किन किन देशों को हम काउंट कर रहे हैं, ट्रिनिडाड, गुयाना, सूरीनाम को, मॉरिशस में, फिजी में। तो ये मेजर एरियाज थे जहां पे हमारे भारतीय काम करने गए थे। कुछ लोग ऐसे भी थे जो आसाम के टी प्लांटेशंस में काम करने गए थे। अब मजे की बात यह है बच्चे, अगर आप देखें वेस्ट इंडीज टीम के अंदर तो बहुत सारे ऐसे इंडियन नाम आपको देखते थे। फॉर एग्जाम्पल रवि नहीं, फॉर एग्जाम्पल राम नरेश सरवन था, चंद्रपॉल था, ठीक है, बहुत सारे इंडियन नाम्स हैं जो आपको देखने को मिलते हैं। तो उसका रीजन यही है भाई कि इनफैक्ट वीएस नाइपॉल, वीएस नाइपॉल जो एक celebrated Nobel prize winning author हैं, तो उनका भी जो ओरिजिन है, जो उनका डिसेंडेंट्स है, वो कहां से है भाई, इन्हीं इंडेंचर्ड लेबर फैमिली से, राइट। अगर हम बात करें बच्चे नाइनटीन सेंचुरी इंडेंचर्ड लेबर को एक न्यू सिस्टम ऑफ स्लेवरी भी कहा गया है। उसका रीजन है क्योंकि यहां पे वर्किंग कंडीशंस लोगों के बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते थे, जो लोगों को प्रॉमिस किया जाता था वैसा कुछ भी नहीं था, ठीक है, जिसके चलते आप कह सकते हो कि बेचारे ना तो वापस आ सकते थे ना तो अच्छे तरीके से जी सकते थे। तो एक तरीके से एक नया सिस्टम ऑफ स्लेवरी भी आप इसे कह सकते हैं।
इसके अलावा बच्चों जब लोग वहां पे थे, ये पांच नंबर में क्वेश्चन आया हुआ है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब अच्छा एक और इंपॉर्टेंट पार्ट है बच्चे, जो लोग वहां पे रहते थे, ठीक है, जो लोग वहां पे रहते थे, अब उनको अपने आप को सर्वाइव करने के लिए कोई ना कोई चीज तो चाहिए, कुछ ना कुछ चीजें बढ़िया रिक्वायर्ड है, है कि नहीं। अब वहां पे लोग जो है बच्चे बहुत सारे अलग अलग कल्चर से आ रहे हैं, अलग अलग रिलीजन से आ रहे हैं, तो इन्होंने क्या किया, अपने कल्चर्स को अपने रिलीजन को मिंगल करके कुछ नई चीजों को जन्म दिया। फॉर एग्जाम्पल मुहर्रम का जो प्रोसेशन होता है, जो जुलूस होता है, वो एक कार्निवल में कन्वर्ट हो गया था जिसको आप होसे कहते हैं, जिसमें सारे धर्म सारे कम्युनिटीज के लोग ज्वाइन करते थे। इसके अलावा अगर हम बात करें रास्ताफरानिज्म का, एक रिलीजन, नया रिलीजन स्टार्ट हुआ जहां पे आप गलत चीजों के अगेंस्ट विरोध कर रहे हो, प्रोटेस्ट कर रहे हो। इसको पॉपुलर बनाया था एक रॉक सिंगर बॉब मार्ले ने, तो ये भी बच्चे कहीं ना कहीं इन कल्चरल लिंक्स को डिनोट करता है। साथ ही साथ त्रिनिडाड और गुयाना में एक नए तरीके का म्यूजिक फॉर्म स्टार्ट हुआ था, जिसको आप चटनी म्यूजिक कहते हैं। तो बच्चे चटनी म्यूजिक भी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कल्चरल फ्यूजन का, जहां पे अलग अलग लोग आते हैं, अपने कल्चर्स को मिंगल करते हैं, जमा करते हैं और साथ में उसका रिजल्ट यह होता है कि कुछ नया ही प्रोड्यूस हो जाता है, राइट। हालांकि अगर हम बात करें नाइनटीन हंड्रेड्स ऑनवर्ड्स, भारतीय लीडर्स ने इस सिस्टम को क्रिटिसाइज करना स्टार्ट किया था, बोला था कि भाई बहुत गलत है, और इसके चलते इंडेंचर्ड लेबर अबॉलिश हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी वन में, ठीक है। तो बच्चे वन मार्क में क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, राइट। चलिए इसके बाद अगर हम बात करें कि भैया हमारे कुछ ऐसे एग्रीकल्चर, कुछ ऐसे किसान थे जिनको कहीं ना कहीं बच्चे एक्सपोर्ट करने के लिए कैपिटल का रिक्वायरमेंट था, तो भारतीय एग्रीकल्चर को फंड करने के लिए आगे आते हैं हमारे कुछ इंडियन एंटरप्रेन्योर्स, जैसे आपके शिकारीपुरी श्रॉफ्स हो गए या नट्टुकोटई चेट्टियार्स हो गए, जिन्होंने भारतीय एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स को जो है काफी ज्यादा फंड किया है, काफी ज्यादा फाइनेंस किया है। अब इन्होंने कैसे किया है उसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि या तो इन्होंने इनके खुद के जो ट्रेडिंग के थ्रू इन्होंने पैसे जमा किए थे, या तो उसका यूटिलाइजेशन किया, या फिर ये कुछ लोन ले लेते थे किससे, हमारे यूरोपियन बैंक से, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों ये काफी ज्यादा हेल्प आउट करते थे हमारे इंडियन फार्मर्स को, राइट। इसके अलावा अगर आप देखोगे बच्चे, जो कॉटन था भारत से कॉटन एक्सपोर्ट, इंडिया से पहले फैब्रिक एक्सपोर्ट होता था, लेकिन ड्यूरिंग द नाइनटीन सेंचुरी ये कहीं ना कहीं इंपोर्ट जो था बंद हो गया। क्यों बंद हो गया? क्योंकि ब्रिटेन ने बहुत सारे टैक्सेस लगा दिए। वो इसलिए लगाए क्योंकि वहां के जो लोकल मिल प्रोड्यूसर्स थे उन्होंने कहा कि इंडियन कॉटन से हम कॉम्पीट नहीं कर पा रहे और हमको इतना कॉम्पिटिशन हम फेस करेंगे तो मार्केट में बेचेंगे क्या। तो उन्होंने प्रेशराइज किया अपनी सरकार को, आप एक काम करिए, पहली चीज कॉटन के इंपोर्ट पर रेस्ट्रिक्शन लगाइए, उस पर टैरिफ लगाइए जिससे इंपोर्ट ना हो पाए। दूसरी चीज, हम जो सामान बना रहे हैं उसको इंडस्ट्रियल मार्केट में, इंडियन मार्केट में आप जाके सेल आउट करो, अच्छे नंबर में सेल आउट करो, राइट। तो आप ये कह सकते हो कि भारतीय कॉटन जो पहले यूरोपियन में, यूरोप कॉन्टिनेंट्स में बेचा जाता था, खासकर ब्रिटेन के अंदर, वो काफी डिक्लाइन हो गया, राइट। तो अगर हम बात करें नाइनटीन सेंचुरी के टाइम पे जो ब्रिटिश मैन्युफैक्चरर्स थे, जो ब्रिटिश मिलमेड क्लोथ्स थे, उन्होंने भारतीय मार्केट्स में एकदम अपना सामान भरना स्टार्ट कर दिया। आप देखो हमारे गांधी जी ने भी कई बार कहा है कि भाई ब्रिटिश सामान को मत खरीदो। तो क्यों मत खरीदो भाई? सिंपल सी बात है कि वो कंपैरेटिवली सस्ता था इसलिए वो ज्यादा बिक जाता था, राइट। लेकिन उससे हमारे जो लोकल प्रोड्यूसर्स थे बच्चे, उनको काफी ज्यादा नुकसान होता था। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कि इंडिया इन्हें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है ब्रिटिशर्स को उनके कर्जे उतारने में। होता क्या था कि ब्रिटिश क्या करते थे, इंडिया से सामान खरीदते थे पचास रुपए का, है ना, और इंडिया को सामान बेचते थे पांच सौ रुपए का, यानी कुल मिला के साढ़े चार सौ रुपए का बेनिफिट आया ब्रिटिशर्स के पास। इंडिया से सामान इंपोर्ट कम कर रहे हैं बट इंडिया को एक्सपोर्ट ज्यादा कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा करके होता क्या था, ब्रिटिश के पास एक एक्स्ट्रा अमाउंट आ जाता था जिससे वो अपने बाकी देशों के साथ जितने भी कर्जे थे उसको सॉर्ट आउट करते थे। प्लस इनके जो होम चार्जेस है, होम चार्जेस मतलब इंडिया के अंदर जो इनके ऑफिशियल्स हैं उनकी पेंशन देना, बाकी खर्चों को मेंटेन करना, ऐसी सारी चीजें बच्चे इसी सरप्लस से ही मेंटेन किया करते थे। अब फॉर एग्जाम्पल ये इंडिया में ओपियम यानी अफीम की खेती करते थे और इस अफीम को, इस ओपियम को ये बेचते थे कहां पे, चाइना में, और बदले में चाइना से कुछ चीजों को अपने यूरोपियन मार्केट्स के हिसाब से ये लोग इंपोर्ट किया करते हैं, जैसे चाय वगैरह फॉर एग्जाम्पल, राइट। अब ये इस टाइप का सेटलमेंट जो होता है बच्चे क्या कहलाता है, इस टाइप का सेटलमेंट कहलाता है आपका मल्टीलेटरल सेटलमेंट। तो कुल मिला के बात यही है कि ब्रिटेन का भारत के साथ एक ट्रेड सरप्लस था, यानी कि एक एक्स्ट्रा था। मैंने आपको एक सिंपल से एग्जांपल देके समझाया कि भारत को ये सामान तो पांच सौ रुपए का बेचता था लेकिन भारत से खरीदता था सिर्फ पचास रुपए का, तो एक्स्ट्रा कितना आ रहा है, साढ़े चार सौ रुपए, ये एक्स्ट्रा, ये सरप्लस इसका, इसका यूज करके क्या कर रहा है, बाकी किसी ऐसे देश के साथ जिसके इसके ऊपर कर्जे हैं उनके साथ अपने कर्जों को ये सेटल डाउन कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे सिस्टम को हम कहते हैं मल्टीलेटरल सेटलमेंट, राइट। चलिए आगे बात करते हैं बच्चों फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर नाइनटीन फोर्टीन से एटीन एक ऐसा वर्ल्ड वॉर था जिसको मॉडर्न इंडस्ट्रियल वॉर भी कहते हैं। उसका सबसे बड़ा रीजन है कि भाई ये जो है बच्चे इसमें ऐसी ऐसी चीजों का यूटिलाइजेशन किया गया था जो इंडस्ट्रीज के अंदर बनी। फॉर एग्जांपल मशीन गन्स हो गए, टैंक्स हो गए, बॉम्ब्स हो गए, तो ऐसे बहुत सारे अम्यूनिशंस, राइट। तो इसमें लड़ाई हुई थी बच्चे दो ब्लॉक्स के बीच में, अलाइड पावर्स और सेंट्रल पावर्स। अगर अलाइड पावर्स की हम बात करते हैं तो Britain, France, Russia, BFR, last में यूएस ने ज्वाइन किया था उन्नीस सौ सत्रह में। और अगर हम बात करें सेंट्रल पावर्स की तो जर्मनी, ऑस्ट्रिया, हंगरी और ओटोमन एम्पायर, राइट। इसके अगर अगर हम बात करते हैं बच्चे तो इस टाइम पे जो इंडस्ट्रीज थी उनको रीस्ट्रक्चर किया गया था ताकि वो वॉर के जो रिस्पेक्ट में नीड्स हैं, जितने भी एम्यूनिशन है, कपड़े हैं, यूनिफॉर्म्स है, इन सारी चीजों को प्रोड्यूस कर पाए। तो ऐसे समय में क्या हुआ कि जो बाकी देश थे वो तो बहुत टाइम से वॉर लड़ रहे थे, लेकिन यूएस एक ऐसा कंट्री था जिसने उन्नीस सौ सत्रह में एंट्री मारी, राइट। तो कंपैरेटिवली यूएस की इकोनॉमिक हालत थोड़ी बेटर थी, ठीक है। अभी यूएस ने क्या किया कि यूएस ने अलग अलग देशों को लोन्स देने स्टार्ट कर दिए। तो आप ये कह सकते हैं कि भैया जो पहले खुद लोन लिया करता था अभी वो लोन दे रहा है। इनफैक्ट यूके ने कई बार तो ऐसा हुआ है कि यूएस की पब्लिक से भी लोन मांगा है। So that is the kind of changes we see. अब बात करते हैं बच्चे वॉर के बाद क्या हुआ कि जो ब्रिटेन पहले एक वर्ल्ड लीडिंग इकोनॉमी हुआ करता था उसकी पोजीशन बिल्कुल चेंज हो गई। अब इस बीच में जब ब्रिटेन जो था पूरा वेस्टेड था वॉर के अंदर, तो इंडिया और जापान में बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज थी जिन्होंने ग्रो करना स्टार्ट कर दिया। और जब वॉर खत्म हुई तो ब्रिटेन को पुराना अपना पोजीशन इंडियन मार्केट के अंदर कैप्चर करने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, राइट। ब्रिटेन की अगर हम बात करें जब वॉर खत्म हुई तो ब्रिटेन के ऊपर इतना ज्यादा कर्जा था कि भाई उस कर्जे को उतारना ही ब्रिटेन के लिए काफी बड़ा मुश्किल पैदा हो गया। अगर हम बात देखें बच्चों, यूएस इकोनॉमी ने कंपैरेटिवली जल्दी रिकवर किया है, ठीक है।
और मास प्रोडक्शन यूएस इकोनॉमी का एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर बन गया। इस सिलसिले में हेनरी फोर्ड, जिनका फोर्ड मोटर्स है बच्चे, उनको पायनियर ऑफ मास प्रोडक्शन माना जाता है। उन्होंने अपनी एक नई तरीके की कार बनाई जिसको हम कहते हैं T Ford car, T model car, ठीक है। अब हेनरी, हेनरी फोर्ड ने क्या किया, बहुत सिंपल सी बात है, इन्होंने कहा कि आप ज्यादा अमाउंट में सामान को बनाइए, जितना ज्यादा बल्क में बनाएंगे सामान का कंपैरेटिवली कॉस्ट कम होगा। इन्होंने क्या किया, जो कन्वेयर बेल्ट, कन्वेयर बेल्ट क्या होती है बच्चे, एक ऐसा बेल्ट होता है जिसपे सामान चलता चला जाता है। तो उन्होंने इस कॉन्सेप्ट को यूज किया। अब इससे क्या हुआ कि सामान जल्दी प्रोड्यूस होने लगा, प्लस इन्होंने इनकम को बढ़ाना स्टार्ट कर दिया, लोगों की इनकम्स को बढ़ा दिया। जितने इनके फैक्ट्री में ट्रेड यूनियंस काम करते थे उनको अबॉलिश कर दिया ताकि कोई विरोध ना कर पाए, ताकि कोई अपोज ना कर पाए, ठीक है। तो लोगों की ज्यादा इनकम बढ़ी, लोगों ने कहा बहुत बढ़िया बात है। तो हेनरी फोर्ड का जो कॉन्सेप्ट था वो बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज ने भी अपनाया, ठीक है। साथ ही साथ अगर हम बात करें जब लोगों की इनकम बढ़ना स्टार्ट हुई तो अगर कंज्यूमर प्रोडक्ट्स जैसे वॉशिंग मशीन है, रेफ्रिजरेटर्स हैं, इन सब का भी डिमांड जो है कहीं ना कहीं बढ़ना स्टार्ट हुआ, राइट। और जो यूएस था 1923 में उसने दोबारा से बाहर की जो कंट्रीज थी, अलग-अलग कंट्रीज थी, उनको लोन्स देने स्टार्ट किए। और लोग भी ये सब सामान इसलिए आराम से खरीद पा रहे थे क्योंकि बैंक्स जो थे लोगों को आसान रेट पे जो है आपका लोन्स प्रोवाइड कर रहे थे। अब फिर आता है 1929 का ग्रेट डिप्रेशन, जिसने सारे के सारी लोगों की बैंड बजा दी। जो सबसे ज्यादा इफेक्ट हुआ था वो आपके एग्रीकल्चर रीजन्स थे। अब इसमें बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं। पहला इंपॉर्टेंट फैक्टर है एग्रीकल्चर ओवर प्रोडक्शन, यानी इस होप में कि भैया ब्रिटेन का मार्केट थोड़ा डाउन चल रहा है, हम लोग ज्यादा ज्यादा वीट उगाते हैं, ज्यादा ज्यादा अनाज उगाते हैं, हम लोग ज्यादा बेहतर बेच पाएंगे। लेकिन जब वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, दोबारा से जो पुराने फैक्ट्रीज थे, पुराने रीजन्स थे, जब उन्होंने सामान उगाना स्टार्ट किया तो ऐसे रीजन्स जिन्होंने जरूरत से ज्यादा प्रोड्यूस कर दिया था, जरूरत से ज्यादा अनाज उगा दिया था, उनका मार्केट में डिमांड तो कम हो गया। देखो जब पहले नहीं थी दुकानें तो बहुत सिंपल सी बात है आपका डिमांड बढ़ेगा। जो पहले जो पुराने प्रोड्यूसर जो काम नहीं कर रहे थे उनका साइड से कोई भी प्रोडक्शन नहीं हो रहा था, तब आप ही एक अकेले आदमी हो जो दुनिया को प्रोड्यूस करके दे रहे हो। लेकिन जब वो लोग दोबारा से एक्टिव हो जाएंगे और आपने जरूरत से ज्यादा उगा लिया है तो आप क्या करोगे, आपका सामान खराब होगा। अब जब सामान खराब होगा आप चाहोगे किसी भी दाम में बेच दो, तो एज अ रिजल्ट क्या हो रहा है, एग्रीकल्चर प्राइसेस यहां पे गिरना स्टार्ट हो रहे हैं। साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे देश थे, बहुत सारे ऐसे एरियाज थे जहां पे यूएस के बैंकों ने लोन दिया था बट वो लोन रिकवर नहीं कर पा रहे थे। तो एज अ रिजल्ट क्या हुआ, इकोनॉमी की हालत बिल्कुल खराब होने लगी एंड यूएस ने फिर बोला कि भैया हमारे लोन्स वापस करने स्टार्ट करो। तो ऐसे देश जो कि यूएस के लोन्स पर डिपेंडेंट थे उनसे जब दोबारा एकदम से वापस लोन मांगा गया तो भाई उनकी भी इकोनॉमिक हालत बिल्कुल खस्ता हो गई, बिल्कुल खराब हो गई। आपने जर्मनी के बारे में पढ़ा होगा बच्चे, जर्मनी में डॉस प्लान आया था, यूएस ने शॉर्ट टर्म लोन्स देने स्टार्ट किए थे जर्मनी को, लेकिन जब इकोनॉमिक डिप्रेशन आया यूएस ने उन सारे लोन्स को वापस खींच लिया था और जर्मनी दोबारा से बच्चे बेकार हालत में चली गई थी, राइट। तो ऐसा सारी जगह हुआ था। इनफैक्ट भारत भी इससे अछूता नहीं है, भारत में भी बच्चों इस तरीके के आपको देखने को मिलेंगे रिस्पॉन्सेस। जो इंडियन ट्रेड था बच्चे ये भी बहुत ज्यादा डिप्रेशन से इफेक्ट हुआ था। खासकर अगर हम बात करें जो एग्रीकल्चर प्राइसेस थे, यानी जो खेती बाड़ी के प्राइसेस थे, वो बहुत शार्पली गिरे आपके, राइट। खासकर अगर हम बात करते हैं जैसे फॉर एग्जांपल जो बड़े-बड़े हमारे जाट्स हो गए, पाटीदार्स हो गए, वो बेचारे सरकारों को टैक्सेस यहाँ पे नहीं दे पा रहे थे, रेवेन्यू नहीं दे पा रहे थे, इजंट it. अगर हम फॉर एग्जांपल बात करें 1928-34 के बीच में जो गेहूं के दाम थे इंडिया में 50% से भी कम हो गए, राइट, 50% से उनका फॉल आया, 50% डिक्रीज हुआ। तो ऐसे केसेस में हमारे बहुत सारे ऐसे फार्मर कम्युनिटी थे जिन्होंने हमारे लीडर्स को अप्रोच किया कि आप फाइट करिए हमारे लिए और बोलिए कि भैया हमारे जो टैक्सेस हैं, जो रेवेन्यूज हमको देने हैं, इसको प्लीज कम कराया जाए, ठीक है। तो अगर हम बात करें जो अर्बन ड्वेलर्स हैं उनसे कहीं ज्यादा जो हमारे फार्मर्स हैं, जो किसान हैं, उन्होंने ज्यादा सफर किया है, राइट। रूरल इंडिया अगर हम बात करें, जब 1931 में महात्मा गांधी ने सिविल डिसोबीडियंस स्टार्ट किया तो रूरल इंडिया जो था हमारा बहुत बुरी तरीके से सफर कर रहा था, राइट। फॉर एग्जांपल अगर हम जूट प्रोड्यूसर्स की बात करें बंगाल के, तो रॉ जूट बच्चे जिसका यूटिलाइजेशन बोरियां बनाने के लिए यूज किया जाता था, वो पहले बहुत ज्यादा रॉ जूट ग्रो कर रहे थे, लेकिन जैसे जो बोरियां थी यानी गनी बैग्स थे, जब इनका, अ, जो डिमांड था बच्चे मार्केट के अंदर जब वो रिड्यूस होना स्टार्ट हुआ, तो आप ये देखोगे कि भैया 60% से ज्यादा जो था रॉ जूट का, कच्चे जूट का जाम जो था गिर गया। अब ऐसे पेजेंट जिन्होंने लोन ले रखे थे इस होप में कि डिमांड बढ़ेगा, इनकी इनकम बढ़ेगी, अब उनके ऊपर तो बर्डन आ गया, क्योंकि पहले तो डिमांड अच्छी खासी थी मार्केट में, लेकिन जब डिमांड कम हुई, कच्चे जूट का भी डिमांड कम हो गया, तो इनके सारे के सारे लोन्स अभी कर्जे में बदल गए, राइट। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बच्चे आप कह सकते हो कि जो हमारे एग्रीकल्चर को इन्फेक्ट कर रही थी। इसके इनफैक्ट अगर हम बात करें बच्चे अ, कि हमारे अर्बन सिटी ड्वेलर्स की, यानी ऐसे लोग जो कि शहरों में रहते थे, उनको क्या इंपैक्ट पड़ा, तो उनके लिए बच्चे काफी पॉजिटिव फील हुआ, क्योंकि इसलिए कि जिनकी सैलरीज फिक्स थी अभी उनको बहुत सस्ते में सामान मिल रहा था, उनका लिविंग स्टैंडर्ड बेटर हो रहा था, क्योंकि हर चीज काफी सस्ती अवेलेबल थी। एग्रीकल्चर प्राइसेस गिरेंगे, ठीक है, सामान सस्ता होगा, तो फार्मर्स के लिए नुकसान है क्योंकि उनकी मेहनत पानी में गई, उनको अपने दाम का सही सामान नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। लेकिन जो हमारे शहर में लेने वाले लोग हैं उनके लिए कंपैरेटिवली सामान सस्ता मिल रहा है। इसके अलावा इंडस्ट्रीज में भी आप देखोगे कॉलोनियल गवर्नमेंट्स ने थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट किया, वो इसलिए था क्योंकि नेशनलिस्ट साइड से, यानी जो हमारे नेता थे उनके साइड से काफी ज्यादा प्रेशर पड़ रहा था, राइट। इसके बाद अगर हम बात करते हैं 20 सालों बाद करीब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के, सेकंड वर्ल्ड वॉर ब्रेकआउट होती है आपके दो पावर्स के बीच में, एक्सिस पावर्स के बीच में एंड अलाइड पावर्स के बीच में। एक्सिस आपका mainly Nazi Germany, Japan, Italy, और अलाइड में वापस से वही ब्रिटेन, फ्रांस, यूएसएसआर और आपका क्या होता है बच्चे यूएस, ठीक है। अब 6 साल से ऊपर बच्चे लड़ाई चली है जिसने पूरी इकोनॉमिकली एक बार फिर से यूरोपियन कंटेंट की, कॉन्टिनेंट की बच्चों बैंड बजा के रख दी थी, राइट। अब वॉर के बाद रिकंस्ट्रक्शन यानी दोबारा से इकोनॉमी को रीबिल्ड करना बहुत जरूरी है, ठीक है। इसके दो फैक्टर्स थे, पहला यह था बच्चों कि यूएस जो था एक डोमिनेंट इकोनॉमिक पावर के रूप में बन के उभरा था, लेकिन यूएस के साथ साथ यूएसएसआर जिसको आप कहते हैं यूनाइटेड सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक या सोवियत यूनियन, वो भी एक और सुपर पावर था जो बच्चे वर्ल्ड वॉर टू के बाद बन के निकला है। अब इसके बाद एक इंपॉर्टेंट फैक्टर यह भी आता है कि भाई यूनाइटेड नेशंस का भी स्टैब्लिशमेंट किया गया था, साथ ही साथ एक ऐसा मॉनेटरी सिस्टम स्टैब्लिश किया गया जो कि दोबारा से इस पूरे इकोनॉमी को रिस्ट्रक्चर करे। तो दो चीजें हमने सीखी हैं इस पूरे रिकंस्ट्रक्शन से। पहली बात कि आप ज्यादा प्रोड्यूस करिए लेकिन ज्यादा कंजम्पशन भी जरूरी है, मास प्रोडक्शन मास कंजम्पशन के बिना नहीं चल सकता, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट पार्ट बच्चों कि कोई भी कंट्री का आउटसाइड वर्ल्ड के साथ इकोनॉमिक लिंक कितना स्ट्रॉन्गर है, इस पे भी सोचने की बहुत ज्यादा जरूरत है, राइट। तो इसी के लिए बच्चे कॉन्फ्रेंस की गई, ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस के नाम से जानते हैं, और इसने दो इंस्टीट्यूशन को स्टैब्लिश किया, एक था हमारा आईएमएफ और दूसरा हमारा वर्ल्ड बैंक, जिसको हम ब्रेटन वुड ट्विंस के नाम से भी जानते हैं। तो International Bank for Reconstruction Development that is called as World Bank, ठीक है। तो इसको पोस्ट वॉर सेटअप किया गया था जिससे कि जो इसकी मेंबर नेशंस हैं उनकी इकोनॉमी को दोबारा से रिकवर किया जाए। इन्होंने अपने ऑपरेशन स्टार्ट किए हैं बच्चे 1947 में, और इसी सिलसिले में एक इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम आता है जहां पे हम फिक्स्ड एक्सचेंज रेट्स की बात करते हैं, ठीक है। अब इस मॉनेटरी सिस्टम ने क्या किया कि भैया आज किसी भी देश की जो करेंसी थी उसको एक सर्टेन क्वांटिटी के अगेंस्ट, एक कंपेरेबल क्वांटिटी के अगेंस्ट फिक्स कर दिया। जैसे फॉर एग्जांपल जो हमारा आईएनआर है, इंडियन नेशनल करेंसी हमारा जो बच्चे इंडियन रुपी है, ठीक है, तो इसको क्या किया गया, डॉलर के अगेंस्ट एक फिक्स एक्सचेंज रेट इसका फिक्स कर दिया गया, माने कि एक डॉलर को फिक्स कर दिया गया कि इक्वल टू इतने आईएनआर होगा, ठीक है। अब इसमें प्रॉब्लम ये थी बच्चों कि इसमें बहुत सिंपल सी प्रॉब्लम ये थी कि ये जितना भी एक्सचेंज सिस्टम था ये मार्केट के फैक्टर्स पर डिपेंडेंट नहीं था, यानी मार्केट में लॉस हो रहा है, फायदा हो रहा है, उससे कोई भी सिस्टम इफेक्ट नहीं हो रहा था, राइट। तो अगर हम बात करें यूएस डॉलर को भी फिक्स कर दिया गया था कि भैया एक US dollar will be equal to, simple सी बात है 35 dollars per ounce of gold, right. तो कहने का मतलब यह है कि ये फिक्स एक्सचेंज रेट है, यानी मैंने कहा कि एक पर्टिकुलर करेंसी को दूसरी करेंसी के अगेंस्ट जो है फिक्स कर दिया गया है, यानी कि एक डॉलर की वैल्यू फिक्स कर दी गई है, मान के चलिए 20 रुपए के इक्विवेलेंट, तो वो चेंज नहीं होने वाली, चाहे इंटरनेशनल मार्केट में कितना भी प्रॉफिट्स हो कितना भी लॉस हो, एक dollar will be equal to twenty rupees only, ठीक है। तो ये कहलाता है आपका फिक्स एक्सचेंज रेट। लेकिन आप देखेंगे कि डॉलर धीरे धीरे जो है ना वीक पड़ना स्टार्ट कर गया था, राइट। अगर हम वर्ल्ड ट्रेड की बात करें तो 8% से वर्ल्ड ट्रेड ग्रो किया था, ठीक है, बिटवीन 1950 1970, और लोगों का इनकम जो है करीब 5% से ग्रो कर रहा था। So Bretton Woods system basic सी बात है बच्चों, सिर्फ जनरली पहले उन लोगों के लिए इनॉग्रेट किया गया था जो उस पर्टिकुलर टाइम पे इसके मेंबर्स थे, जिनकी इकोनॉमी काफी हार्म हुई थी वर्ल्ड वॉर के चलते, और उनकी इकोनॉमी को रिकंस्ट्रक्ट करना इसका मेजर टास्क था, ठीक है। ग्रोथ आप देखेंगे बच्चे मेजरली स्टेबल थी, ज्यादा फ्लक्चुएशंस नहीं थे, और इस पूरे टाइम पीरियड के टाइम पे यानी 1970 तक आप देखोगे बच्चों कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी काफी हद तक काफी कंट्रोल में था, लेकिन सब कुछ बहुत टाइम तक अच्छा नहीं चला, ठीक है। आप ये भी देखेंगे कि बच्चे जो हमारे डेवलपिंग कंट्रीज थे वो भी बहुत ज्यादा इस दौड़ में आगे बढ़ रहे थे कि किस तरीके से हम लोग भी डेवलप कंट्रीज की तरह अपनी टेक्नोलॉजी को बढ़ा पाएं, और इसके चक्कर में इन्होंने बहुत सारे जो थे हैवी इन्वेस्टमेंट्स करना स्टार्ट कर दिए। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि ये जो हमारे सो कॉल्ड आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक है ये अभी भी बड़ी बड़ी पावर्स के द्वारा डोमिनेटेड थे, खासकर अगर आप यूएस की बात करते हैं, राइट। इसके अलावा अगर आप बच्चों देखोगे कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के एंड में बहुत सारे ऐसे पार्ट्स थे जो अभी भी यूरोपियन कॉलोनियल रूल्स के अंदर थे। सो आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक को डिजाइन ही इसलिए किया गया था ताकि वो जितनी भी इंडस्ट्रियल कंट्रीज हैं उनके रिकंस्ट्रक्शन में, उनकी इकोनॉमी को बेहतर बनाने में काफी ज्यादा हेल्प कर पाए, राइट। अगर आप देखेंगे कि लेट 1950s से जो हमारे आईएमएफ वगैरह हैं इन्होंने थोड़ा थोड़ा डेवलपिंग कंट्रीज की तरफ अपना फोकस शिफ्ट करना स्टार्ट कर दिया था, लेकिन जितनी भी डेवलपिंग कंट्रीज थे बहुत ज्यादा इससे इफेक्ट नहीं ले पा रही थी। इसका रीजन था कि भैया जो वर्ल्ड बैंक थे जिसको भी लोन देता था, जो भी आईएमएफ जिसको हेल्प आउट करता था, वो चाहता था कि ऐसी पॉलिसीज उस कंट्री में बनाई जाएं जिससे वेस्टर्न कंट्रीज को फायदा हो, राइट। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो इसी सिलसिले में जो हमारी डेवलपिंग कंट्रीज थी उन्होंने अपना खुद का ग्रुप ऑर्गेनाइज किया जिसको हम जी सेवेंटी सेवन कहते हैं। इंपॉर्टेंट है बच्चों, ठीक है। और इन्होंने बोला कि एक न्यू इकोनॉमिक ऑर्डर लाया जाए जहां पे इन देशों के पास अपने रिसोर्सेज का खुद का कंट्रोल हो, एक फेयर मॉनेटरी पॉलिसी हो, साथ ही साथ जो उनके मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं इनको इंटरनेशनल मार्केट में एक बेहतर दाम मिले, ठीक है। यानी इनको एक फेयर कंपटीशन चाहिए था जो अभी तक इनको नहीं मिल पा रहा था। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं बच्चे, डिस्पाइट इतने स्टेबल ग्रोथ के बारे में सब कुछ सही नहीं था। अगर हम बात करें नाइनटीन सिक्सटीज ऑनवर्ड्स, यूएस अपने देश के अलावा बहुत सारे ऐसे कंट्रीज थे जहां अलग-अलग प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टेड था, जिसके चलते इसको बहुत सारे लॉसेस भी झेलने पड़े। आप देख सकते हैं कि यूएस जो डॉलर है, अभी इस डॉलर की जो करेंसी है बच्चे यूएस का, इसमें उतना दम रह नहीं गया। एज अ रिजल्ट आपका जो फिक्स्ड एक्सचेंज रेट का सिस्टम था बच्चों वो ब्रेक डाउन हुआ और यहां से स्टार्ट होता है फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट, यानी कि एक ऐसा एक्सचेंज रेट जो रोज चेंज हो सकता है depending upon the market factors. तो अगर आप देखो तो आज एक यूएस डॉलर का वैल्यू रोज चेंज होता है, एक यूरोस का वैल्यू रोज चेंज होता है जब आप इंडियन करेंसी में कंपेयर करते हैं, ठीक है। चलिए, तो अगर हम बात करें बच्चों मिड नाइनटीन सेवेंटी से एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम जो था काफी हद तक चेंज हुआ। कैसे चेंज हुआ कि पहले क्या था बच्चे, डेवलपिंग कंट्रीज पहले आराम से इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से लोन ले सकते थे, लेकिन अभी इन्होंने क्या किया, सिस्टम को चेंज किया और उनसे बोला कि डेवलपिंग कंट्रीज से कि आप हमारे बजाय वेस्टर्न बैंक से लोन लीजिए। अब ये वेस्टर्न बैंक क्या करते हैं, high rates of interest charge करते हैं। तो इसके चलते बेचारे जो देश हैं खासकर लैटिन अमेरिका, अफ्रीका के अंदर, वो इतना हाई रेट्स को पे ऑफ नहीं कर पा रहे हैं, जिसके चलते गरीबी जो है वो और ज्यादा इन देशों में बढ़ती जा रही है। इंडस्ट्रियल वर्ल्ड की बात अगर हम करते हैं बच्चे, अनएम्प्लॉयमेंट दोबारा से नाइनटीन सेवेंटीज के बाद से बढ़ना स्टार्ट होता है और नाइनटीन नाइंटीज तक काफी हाई अनएम्प्लॉयमेंट था। नाइनटीन सेवेंटीज के बाद अगर आप देखोगे जो मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस हैं उन्होंने एशियन कंट्रीज की तरफ अपना बेस शिफ्ट करना इसलिए स्टार्ट किया क्योंकि उसका रीजन था भाई कि वहां पे चीप लेबर, सस्ता लेबर अवेलेबल था। अभी चाइना जो था बच्चों पोस्ट वर्ल्ड वॉर इकोनॉमी से काफी ज्यादा कट ऑफ है क्योंकि वो आइसोलेशन में चल रहा था बहुत टाइम से, लेकिन जो नई इकोनॉमिक पॉलिसीज आई चाइना के अंदर, जब वापस आइसोलेशन से चाइना बाहर आया तो उसने बहुत सारे फॉरेन इन्वेस्टर्स को अपनी तरफ भाई अट्रैक्ट किया। वेजेस जो थी कंपैरेटिवली कम देनी पड़ती थी चाइना जैसे कंट्रीज में, लेबर सस्ती थी। एज ए रिजल्ट बच्चे जो फॉरेन एमएनसीज था उनके लिए बहुत अच्छा, बहुत अच्छा जरिया बन गया आपकी कमाई करने का, साथ ही साथ इन्वेस्टमेंट करने का, राइट। तो आप ये देख सकते हो कि एक तरीके से जो रीलोकेशन हुआ है पिछले कुछ डेकेड्स में हमारी बड़ी-बड़ी कंपनीज के द्वारा इन छोटे एशियन कंट्रीज में, जो कि अब बड़ी इकोनॉमीज बन रही हैं, राइट, क्योंकि चीप लेबर है, अच्छी खासी टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, तो इन सारे फैक्टर्स ने कहीं ना कहीं इन कंपनीज को ज्यादा प्रॉफिट अर्न करने में हेल्प किया है, साथ ही साथ नई टेक्नोलॉजी को भी हमारे तरफ मूव किया है। तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि पूरी दुनिया जो है बच्चे ग्लोबली अभी कनेक्टेड है, राइट। और इसी के साथ एक खूबसूरत सी बात याद आती है मेरे को एपीजे अब्दुल कलाम की कि कभी भी जब जिंदगी में फेलियर आ जाए और पहले अटेम्प्ट में फेलियर हो जाए तो घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि बढ़िया से बढ़िया गणित की किताब की शुरुआत भी किससे हुई थी बेटा, एक जीरो से ही हुई थी। और सक्सेसफुल मैथमेटिशियन बनने के लिए भी कहीं ना कहीं एक जीरो का इंपॉर्टेंस भी बहुत जरूरी है, है कि नहीं। तो इसी के साथ बच्चों मिलता हूं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much for joining making of global world. Chapter काफी लंबा है, मुझे पता है इतना समय बिल्कुल पर्याप्त नहीं है आपको कवर कराने के लिए, बट फिर भी एक छोटा सा एफर्ट है मैक्सिमम कम टाइम में आपको चीजों को क्लियर करने का। ठीक है बच्चा पार्टी, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, डटे रहिए, मिलके फोड़ेंगे बोर्ड एग्जाम्स। बाय बाय बच्चों।